Hello guys, welcome back to our channel LivewithKishneel में आप सबका स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। चैनल पर आप सबका स्वागत करती हूँ। मैं हूँ आपकी दोस्त एंड होस्ट नीलम और आज मैं होम रेमेडी लेके आई हूँ हेयर ग्रोथ की। तो इसको इसकी बिल्कुल भी ना करें, पूरा देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो बिना देरी के इसको स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं मैंने प्याज ले लिया है। तो जी हाँ, आज मैं प्याज से आपके हेयर ग्रोथ बताऊंगी कि आप प्याज से कैसे अपने बालों को बड़ा कर सकते हैं, घना कर सकते हैं और न्यू हेयर ग्रोथ ला सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने प्याज को ले लिया है और ये डार्क कलर का प्याज है, रेड वाला। इसके बाद मैंने इसको छील लिया है। अब इसको कद्दूकस कर लेना है क्योंकि हमें इसका रस निकालना है। तो आपको अपने बालों की लेंथ के हिसाब से इसको कद्दूकस कर लेना है। मैंने अपने बालों की लेंथ के हिसाब से किया है क्योंकि मेरे बाल लंबे हैं, इस वजह से मैंने एक प्याज लिया है। अगर आपके बाल मेरे बालों से भी लंबे हैं तो ज़्यादा ले सकते हो, कम है तो कम लीजिए। इसके बाद मैंने स्टेनर की हेल्प से इसको स्टेन कर लिया है और चाहें तो आप कॉटन कपड़े में भी इसको रैप करके इसका रस निकाल सकते हैं। और दो से तीन चम्मच रस निकल के आ चुका है। यही मुझे अपने हेयर्स में लगाना है और आप मेरे हेयर्स देख सकते हैं, मैंने सबसे पहले इनको कॉम्ब कर लिया था। इसके बाद मैंने बन बनाया है। अब इनको ओपन करने के बाद मुझे तेल लगाना है इसमें रस के साथ में। तो मैंने सरसों का तेल ले लिया है और एक घर का तेल है, प्योर तेल है जो बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। साथ में भी ठंडी चल रही है तो सरसों का तेल बेस्ट होता है ठंड के लिए। और ये मैंने इक्वल क्वांटिटी में लिया है, सरसों का तेल थोड़ी ज़्यादा मात्रा में है। अब इसके बाद इसको मुझे मिक्स कर देना है। और इसके बाद तीसरा इंग्रेडिएंट मैंने इसमें ऑलिव ऑयल, जैतून का तेल ले लिया है। और मैं हमेशा फिगारो ब्रांड का तेल ही यूज़ करती हूँ, ये मेरे बालों के लिए बहुत अच्छा रहता है। और इसके बाद इन तीनों चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है अच्छे से। आप चाहें तो आप कॉटन का यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने अपने फिंगर का ही यूज़ किया था। और आपको हफ्ते में एक बार हेयर ऑयलिंग ज़रूर करनी है अगर आपको अपने हेयर ग्रोथ करनी है। अगर आपके पास टाइम है तो आप दो बार इसको ज़रूर ट्राई करें। आपको पंद्रह दिन में फ़र्क दिखने लगेगा, आपके न्यू बेबी हेयर्स आने स्टार्ट हो जाएंगे और आपकी जहाँ जहाँ भी बाल्डनेस है वहाँ पे आपके बाल आना स्टार्ट हो जाएंगे। जिन लोगों को एलोपेशिया की प्रॉब्लम हो जाती है या फिर बाल झड़ना शुरू हो जाते हैं, गंजेपन की, बाल्डनेस की प्रॉब्लम आ जाती है, उन सब के लिए ये रामबाण है। तो इसको अवॉइड बिल्कुल भी ना करें और ये आपको ईजिली आपकी किचन में मिल जाएगा। तो इसमें ज़्यादा आपका खर्चा भी नहीं आने वाला है। ईजिली आपके बाल घर पे उगाएंगे, वरना आपको महंगे महंगे ट्रीटमेंट लेने पड़ेंगे। इसके बाद भी कोई गारंटी नहीं होती कि आपके बाल उगाएंगे, बट मैं इसकी पूरी गारंटी लेती हूँ। अगर आप रेगुलर इसको यूज़ करेंगे तो आपके न्यू हेयर ग्रोथ बहुत जल्द स्टार्ट हो जाएंगे आना और 15 डेज में आपको फ़र्क दिखने लगेगा। वन मंथ में आपके बेबी हेयर्स विजुअल हो जाएंगे। तो इसको ट्राई ज़रूर करें। साथ में ही आप फास्ट फूड अवॉइड करें, हो सके तो आप थोड़ा योगा और मेडिटेशन करें। साथ में ही आपको प्रॉपर नींद भी लेनी है। आप आठ घंटे की नींद लें और आप फर्क देखेंगे। तो ये सारे टिप्स फॉलो करके अपने बालों की हेयर ग्रोथ आप कर सकते हैं।
और जब भी आप तेल लगाएं पूरी जड़ों में पार्टीशन करके तेल लगाएं, जैसे मैं लगा रही हूँ। और इनको आपको रूट से लेके पूरी लेंथ में, यानी जड़ों से लेके जितनी लंबाई है बालों की, पूरे में लगाना है। और इसके बाद फिंगर टिप्स में तेल लेने के बाद हमें हेड मसाज करना है 10 से 15 मिनट के लिए। और जो भी तेल बचा है मैंने इसको हेड के मिडिल पोर्शन में लगा लिया है और हाथों की हेल्प से जैसे मैं मसाज कर रही हूँ ऐसे करेंगे, आपको बहुत रिलैक्स मिलेगा। साथ में ही आपके स्काल्प में ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से होने लगेगा, जिसकी वजह से भी हेयर ग्रोथ बहुत फास्ट होगी। तो ये सारी टेक्निक्स और मेथड को फॉलो करके आप अपने बालों की हेयर ग्रोथ कर सकते हैं। बहुत लोग मुझसे मेरे लंबे बालों का राज पूछते हैं, तो मेरी हेयर ग्रोथ की टेक्निक यही है और मेरी हेयर ऑयलिंग की टेक्निक यही है जिसकी वजह से मेरे हेयर ग्रोथ होते हैं। तो आप ये चीज़ें फॉलो करके अपने बालों की हेयर ग्रोथ बहुत फास्ट कर सकते हैं। साथ में ही अगर आपको और होम रेमडीज जाननी है तो चैनल पे आके विजिट करें और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना। और मेरी हेयर ग्रोथ की वीडियोस आपको कैसी लगती हैं बताना जरूर, क्योंकि आपका कमेंट मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और मुझे मोटिवेशन भी मिलता है। और आप लोग ये बिल्कुल भी ना सोचें कि ये कुछ फेक है। जो भी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ वो सब मैंने अपने बालों पे ट्राई किया है, उसके बाद ही मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, क्योंकि मैं भी एक टाइम ऐसा आया था कि हेयर फॉल की प्रॉब्लम से बहुत ज़्यादा ही दिक्कत हुई थी, मेरे बाल बहुत ज़्यादा झड़ने लगे थे हेल्थ इशू की वजह से। तो मैं ये चीज़ समझ सकती हूँ कि जब बाल झड़ते हैं तो कितनी ज़्यादा तकलीफ होती है। तो आप इस चीज़ से बिल्कुल भी परेशान ना हो, आपकी हेयर ग्रोथ आएगी। और आप जाके चैनल पे विजिट कर सकते हैं, मेरी हेयर्स की लेंथ और आपको सब चीज़ें जानने को मिल जाएंगी। और बहुत सारी होम रेमडीज, आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैं केमिकल वाली कोई भी चीज़ अपने बालों पे जल्दी ट्राई नहीं करती हूँ। तो देख सकते हैं बालों में तेल लग चुका है और इसके बाद मैंने हेड मसाज पहले भी किया था, इसके बाद थोड़ा और करूँगी। और जैसे जैसे मैं हेड मसाज कर रही हूँ सेम आपको ऐसे ही करना है अपनी फिंगर टिप्स की हेल्प से। और अब मैं इसमें बन बना लूँगी और बालों को अभी नहीं सुलझाऊंगी, क्योंकि अभी मैंने प्याज का रस यूज़ किया है जिसकी वजह से बाल थोड़े से गीले हो गए हैं, तो थोड़े से ये ड्राई होंगे तो मैं इनको कॉम कर लूँगी। और जब भी आप हेयर ऑयलिंग करें इसको ओवरनाइट के लिए ही छोड़ें, तभी आपको इसके बेनिफिट मिल पाएंगे। और प्रॉपर 8 घंटे की आपको नींद लेनी है। और जब भी आपको हेयर ऑयलिंग करनी हो सोने से पहले आप इसको लगाएं, आपको बहुत ज़्यादा रिलैक्स मिलेगा और नींद भी अच्छी आएगी। वीडियो कैसी लगी बताना जरूर, पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching.